हाई फ्रेंज कैसे हैं आप लोग फ्रेंज आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपको माल्टा का गोल्डन वीजा या पास्पोर्ट चाहिए तो आपको क्या करना है फिरंज मैं आपको पहले बता देना चाहता हूं यह जो गोल्ड वीजा होता है इसके लिए काफी ज साइट है उसके माधम से आर्टिकल में लेकर उनका धन्यवाद देना चाहता हूं देखे फिरंज माल्टा गोल्डन वीजा होता है एक रूट होता है जिससे जो हाई इंकम वाले लोग हैं वो माल्टीज मतलब माल्टा का पास्पोर्ट एक से लेकर तीन साल के अंदर प्रा करनेंट फंड है माल्टा का उसमें डालना पड़े का गया देखे 2750000000 उनका यूरो डालना पड़ेगा यूरोप की करन्सी वह तो आपको अगर डालेंगे तो एक सार एंदर उनका पास्पोर्ट मिल जाएगा अगर आपके पास उतने पैसे नहीं है तो आप इतना डाल सकत यहां पर एक और दिखा है कि अगर आपकी फैमिली को रहना है वहाँ पे तो डारेक्ट इंवेस्टमेंट करके आपको पासपोर्ट मिल सकते हैं अब देज सकते हैं माल्टा citizenship by investment तो मतलब आप आपको वहां की नागलिता अगर चाहिए तो आप वहां पर क्या कर सकते हैं यह देखे प्रोग्राम का नाम लिखा है इसमें जैसे मैंने आपको बताया अगर आप आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको एक से तीन साल के बीच में वहां की citizenship भी मिल सकती है और यह होता है आपको वहां की नागरिकता मिल जाती है अब देखे यहां पर लिखा है इन्वेश्मेंट ऑफ्शों माल्टा सेजिए पर इन्वेस्ट क्या क्या है देखे त्री एर प्रोग्राम है अब यह आपको बता दिया कि 6 लाग है इसमें अडिशनल फैमली मेंबर्स के लिए आपको 50 और और देना पड़ेगा ठीक है फ्रेंट वान इयर प्रोग्राम जो है इसमें 7 लाग पचास अब देखे आपको अगर इसका रेसिदेंसी प्रोग्राम करना है तो देखे यहां इनों में लिखा है रेसिदेंसी प्रोग्राम के लिए एक लाक यूरो आपको डिपॉजिट वहां के डेवल्लप्मेंट फंड में डालना पड़ेगा तो देखिए अगर आप इतना करते हैं तो आपको वहां का जो गोल्डन वीजा है वो मिल जाता है कोई भी डाउट है फ